लोकसभा चोन सरगर्मियां दी गाल कार ले ये ताम बीजेपी ने काल आपने 72 उमीदवारां दी दूसरी सूची वी जारी कार दती है दे ज़ेडी चर्चा चल रही सी कि हर्याण दी सीम मनोहर लाल खाल लोकसभा चोन लड़ सकदेने ओ इस सूची दिविच साच और पन्जाब तो साब का मुख्मंत्री कैप्टन अमरिंदर सिंग दी पतनी महराणी परनीत कौर्वी आज बीजेपी दिविच रस्मी तौरते स् हाला के कामताओं पिछले कई मीन्या तो बीजेपी लई ही कारदे दिखाई दे रहे हन पर रस्मी तौरते अज बीजेपी दा पल्ला उगाल दे विच पौनगे इस दी पुष्टी न्यू मोती पैलेस पट्याडा दे बुलारे ने वी कार देती है बुलारे मुताबिक महराणी नू बीजेपी दे कौमी परदान जेपी नड़ा अपनी पार्टी विच शामिल करवा सकते ने हाला के समा केड़ा होएगा इस बारे कोई जानकारी नहीं मिल सकती पर आज किसे वक्त वी महराणी बीजेपी दे विच रस्मी तौरते शामिल हो सकती है एसे तरह SGPC दे सापका परदान बीबी जगीर कौर नो मिलन वी अकाली दल्दे परदान सुग्वीर सिंग बादल खास तौरते बेग गोवाल पहुंचनगे बीबी जगीर कौर दे परबंदा हेट एथे जड़ा डेरा चलाया जा रहा है उस दे विच प्रोग्राम रख्या गया है जिते रस्मी तौरते बीबी जगीर कौर नो अकाली दल्दे विच शामल कीता जाएगा पिष्ले दिने अकाली दलादर देवलों वीबी जगीर कौर्ण न इंखे लाफ पास की ता मता रदकार देता गया सी जहे विच क्यास लगने शुरू हो गएने कि अकाली दल देवलों वीबी जगीर कौर्ण भी लोग सबा तो टिकेट दित्ती जा सकती है सुपखे होई सियासी में दान देवे चुके इत्रानियन चर्चामान चाल रही है ने आखरी फैसला हाइकमान ने अपने फायदे नुकसान देखके ही करना होंदा पंजाब बीजेपी दे परदान सुनील जाखर वी कल दिल्ली पहुंच के ने ते आज बीजेपी हाइकमान दे नाल ओ मुलाकात करनगे हाला के जाखर ने जान तो पहला एक है कि अकाली बीजेपी गाट चोड़ बारे फैसला हाइकमान ही लवेगी पर उना दे वल्लों लोगसभा चोड़ा लड़न दे जड़े पंजाब तो संभावेत उमीदवार ने ओ सुची हाइकमान नू जरूर सौंपी जावेगी सुतरदास देने के 39 नावा दे सुची सुनील जाखर दे वल्लों पंजाब दी लीडर्शिप दे पंजाब बीजेपी इंचार्जनार सला करंतोबाद त्यार कीती गई है विच हर हलके तो तिन जही नाम शामल किते गए ने जना दे जितन दी संभावना पार्टी नू लग रही है गुर्दासपुर हलके तो खबरा आ रही हैं कि एथे बीजेपी नू उमीदवार लबणा ओखा होया पया क्योंकि पांज साल सनी दियोल अपने हलके दिवेच वड़या ने इस करके लोग बीजेपी तो खासे ओखे ने परेशान ने गुर्दासपुरिया ने पूरा हुम हुम आके सनी दियोल नू जिताया सी पर सनी दियोल ने अपने हलके च कदे वड़के निवेख्या एथो ताके ओ लोग सबा देवेच भी काठी नजराई पाजपानू एस से करके केंदे हलके देवेच कोई उमीदवार नहीं मिल रहा जो सीट जित के चोड़ी पासके बीजेपी दिया इनना चोण सरगर्मिया दर्मियान हुंजड़ा किसान लीडरा ने कल बौडरा तो एलान किता है अपील किती है के खास तौरते बीजेपी ते बीजेपी दिनाल गटशोर कानवालिया स्यासी पार्टियां दे लीडरा नू केरके सुआल पुछे जान उस दा असर दिखाईवी दे सकदा है BJP लीडरानू किसाना दे रोधा सामना करना पैसकदा है तेया काली दल ते BJP दो विचाले जिड़ा समझ उताल लटक रहा है ओ वी किसाना दे संगर्श करके ही लटक रहा है कली दल पावे अंदर खाते बीजेपी दे नाल मोड सांच पौना चौनदा है पारे किसाना दे रोत और डर्दा कली दल हाले कोई फैसला नहीं ले पारे हा कली दल दे परदान सुबीर सिंग बादल अपनी पंजाब बचाओ यात्रा कट रहे ने कालो मोगा देने हाल सिंग वाला ते बागा पुराणा पहुंचे जिते सुबीर बादल ने मौजूदा आप सरकारते जम के निशाने साध्या किहा कि आप दे राजविच नश्यांदर जान खतरनाक हादता के वदया है दूसरे पासे आमादमी पार्टी ने भी जवाब दता है आमादमी पार्टी दे पंजाब चमुख बुलारे मालविंदर सिंग कांग ने के है कि सुबीर बादल दी पंजाब बचाओ यात्रा नहीं बलके परवार बचाओ यात्रा है उनना साब का मेर अक्षित जैन दीय कालिदाल देविच मुड़ वापसी हो गई है, सुग्वीर सिंग बादल ने उनना दे करे जाके प्योप उतनु मुड़ परवार देविच वापस ले आंदा, उधर विदा अनसबा हलका गडशंकर दे उग्गे कॉंगरसी लीडर ते विश्द मेंबर नरेश, चौधरी, कटारिया, आमादमी पार्टी देविच शामिल होगे ने, पंजाबदान समदे डिप्टी स्पिकर जैक शिन रोडी ने उनना पार्टी विच शामिल करवाया, लोकसबा चोणा दे पके होई महा अल दर्मयान, कल पंजाब दे मुख मंत आमने आवे, डुंगाई दे नाल जांच होवे, नशा तसकरां दे कनेक्शन दा पता लगाया जावे, तांजो इना दी चेन नू तोड़े आ जा सके, मुख मंतरी ने सपष्ट केहा के सियासी पार्टियां ते लोकां दे विच शुरख्या दी पावना होनी चाहीं दिये, आजो सारियां पार्टियां वादि चाड़के चोणा विच हिस्सा लैसकन। मंगलवार नू पंजाब दे मोख चोण अधिकारे सिब्बन सी ने वी पंजाब दे सारे जिल्यां दे SSP ते DSP दे नाल मुलाकात केती सी हदायता देतियां सान। मंगलवार नू पंजाब दे मोख चोण अधिकारे सिब्बन सी ही होनगे, वधी एक मोख चोण अधिकारे अब जी इत कपलिश मेंबर्स कत्तर होनगे, प्रेस इंफोर्मिशन ब्यूरो यनके PIB दे वलो नामजद DG ते ADG पदर देतकारी नोडल अफसर वी कमेटी विच शामिल होनगे, तिन मेंबरां दे विचवदी एक डिरेक्टर CBC चंडिगड बलजीत सिंग, पार्ती जोन कमिशन वलो अननन्दपूर साहब, पार्लीमानी हलकी विच नियोकत अब्सर्वर ते प्रेस कॉंसल अफ इंडिया वलो नामजद मेंबर विनोध कोली शामिल ने, उदर कॉंगरस दे कौमी लीडर राहूल गांदी ने कल पंज गरंटियां दितियां ने, ते ए गरंटियां खास्त और ते औरता नू दितियां गई याने, जिना दिविच सब तो वड़ी गरंटियां के जे कॉंगरस सत्ता विच आई ता गरीव औरता नू हर साल एक लखर पईये मिलनेगे, नौकरियां दिविच पंजाफ इस्ती राखवां करन दित्ता जावेगा, पार्त जोडो निया जातरा दर्मियान राहुल गांदी कल महराष्टर दे तू ले जिले दिविच पॉंचे हुए सान एथे औरता दी रैली नू संबोधन कारदियां राहुल गांदी ने एवी वादा कीता के मानता प्रापत समाजिक सेथ कारकुन यानके आशा वरकरां, आंगनवाडी वरकरां ते मिड़े मील योजना तहत कामकारदियां वरकरां दे ले बजट विच केंदर दी हिस्सेदारी दुग्णी कीती जाओगी, औरता नोन दे हक्कां प्रती जागरू करन ते उनन दे केस लड़न ले नोडल अफसरन युक्त कीते जानगे, देश दे ह जिले विच औरतां ले स्वित्री बाई फूले होस्टल बनाए जानगे, राहुल गांधी दियां इना पंच ग्रंटियां दी पंजाविदान सबादे विच विरोधी तर दे लीडर परताब सिंग बाजवा ने शलागा कीती है, उधर बॉडरां ते लगे हुए पक्के मोर कल पूरा मीना बीतन ते किसान लीडरां ने नवे एलान कीते ने, जग जीत सिंग डल्लेवाल सर्वन सिंग पंदेर अभिमन्यों को हाड सुर्जीत सिंग फूल अते होर किसान लीडरां ने शंबू बॉडर ते प्रेस कॉन्फरेंस करके, संगर्ष नुमुग औन दे एलान किसान ने शहीद किसान शुबकरन सिंग बल्लो दियां अस्थियां दी देश व्यापी शही दी कल्ष यात्रा कड़न दा फैसला लेया है इस दा अगाज परसो नुँ शुबकरन सिंग दे बठिंडा जिले देवेचे जद्धी पिंड बल्लो तो ही कीता जावेगा इस यात्रा सब्तो पहला हर्याना देवेचे दाखल होवेगी बौडरा तेवी जावेगी वाखवख पिंडा जो हुन्दी हुई 22 अगरे पियु आजरा पहुंचेगी जित्थे वट्डा शिही दीस मागम होवेगा फिर कत्ती मारश नुँ अंबाला दे पिंड मोडा देवेचे शिही दीस मागम होवेगा किसाना ने दसेया के इस यातरा दा मकसद पूरे देशवासियानू दसना है के सरकाराने केंज शात महीं बैठे किसाना दे उत्ते जोलम टाया सी यात्रा देविच मौझूद किसाना दे हथां वेचे किसानी मंगा नू लेके ते शुबकरन सिंग समेत होर्शीद किसाना दिया तख्तियां फडियां होन गियां किसान लीडरा ने लोका नू अपील कीती है कि थोड़े इलाके देविच जित्ते वी बीजेपी जा फिर बीजेपी देनाल गाठ जोड करनवालियां सियासी पार्टियां दे लीडर और उनना तो स्वाल पुछो के किसाना तेना तिशदद क्यों कीता गया जे ओ जवाब नही दिन्देता काले चंडे उननों दिखाये जान। हर्याना दे नौजवन किसान लीडर अभी मन्यों कोहर ने एलान कीता कि वड़ी गिंती विच हर्याना दे किसान एस कल्ष यात्रा दिवेच शामिल होंगी। हमारी मांगे लिखी होंगी उसके उपर एक तरफ बैनर लगा होगा जिसके उपर शुब कर्म की शुब करने की तस्वीर होगी और वो बोल रहा होगा कि मेरा क्या कसूर था मैं यह यह मांग रहा था मेरा क्या कसूर था अपने की सरकार ने हमारे साथ यह वाइदे किये थी तो ये सब बाते हम पूरे देश के अंदर देश के किसानों के शमक्ष रखेंगे हमारा ये प्रयास है हर्याना के अंदर अभी हिसार अते है अमाला के अंदर दो बड़ी यात्रा के चलते चलते है दो बड़ी सबाएं करने का डेट फिक्स की गई है किसानों को पिस बोली डंग से सवाल करने का समय दे सवाल जवाब होंगे हम इससे कुछ भी आगे नहीं करेंगे अगर हमारे लोगों को वो सवाल भी नहीं करने देते हैं हमें अपनी बात भी नहीं रखने देते हैं तो फिर हम लोग कालो जंडों से काले जंडे दिखाएंग और विरोद करेंगे भी आप हमें अपनी बात भी रखने कि ना तो आपके पर्चों से डुर्णेवाडे हैं ना आपके जमीन पुरकी और काते सील करने के नोटीसों से डुरें वाडे हैं ये दोनों जो शर्दांजली समारों ओंगे ये सपश्ट बता देंगे पूरे परदेश को और पूरे देश को के हरियाना किस सतर पर इस आंदोलन के साथ जुड़ा हुआ है आप देखी रहे होंगे कि इतना दबाव होने के बावजूद अलग अलग जिलों में दोनों फोर्मों के आदेश पर दोनों फोर्मों के आवान पर ट्रेक्टर मार्च अभी भी निकल रहे हैं और ना सिर्फ परियाना में जो ये शर्धांजली समारों होंगे और जो ये शहीदों की यात्रा जो चलेगी अस्तिकलश यात्रा ये उत्तरपरदेश में भी होगी, मद्यपरदेश में भी होगी, तमिल्लाडू, करनाटका, केरला, गुजरात, राजस्थान ये सब जगह और जब उन शहीद यात्राओं का समापन होगा अस्तिकलश यात्रा का, तो उन तमाम राज्यों में बड़े-बड़े शर्धांजली समारों भी किये जाएंगे आज नानक शही सम्मत 555 हो गया, यानिके देसी नवी साल दा आज पहला दिन है, इक चेत है चेत गोविंद आरादिय होवे अननंद कना, संत जना मिल पाईये, रसना नाम पना, चेत बसंत पलाप वर्सुहावडे, बन फूले मंज बार मैं पिरकर बाहुडे पावन श्रीगुरु ग्रांद साहिव जी दे अंदर, गुरु अर्जन दे पाथशा ते गुरु नानक साहिव पाथशा ने, वक्खो वक्रे बारा महा देवेच, चेत मेही निदी महमा देवेच, ए पंकतियां उचारियाने तियसी वी इस खेड़यां पर इमान मती सज्जरी स्वेर मौके सार्यानू मबार्क बात देंदे हां, अर्दास कर दे हां के हर एक दिलेई इवरा, खुशियां उदासियां दिवेच, सहज पावनाल विच्रन दी समरत्था देनवाडा होवी नानक्षाही वरा पंसो चुरंजा अपना पूरे साल दा पेंडा तै करके रात बारा वजी लुप्त हो गया है, ते पंसो पच्चवंजा मावरा आज अपने सब्दे सामने खड़ा है अंग्रेजां दे नवे साल मुताबिक ता एक जन्वरी नू नवा साल चड़ दे, पर नानक्षाही सम्मद दे मुताबिक आज एक चेत यानिके हर साल 14 मार्च नू नवा साल चड़ दे, थोन सब नू बहुत-बहुत मुबारक हुन मौसम दी ताजा जान करी मौसम बिपाग दी पुविखवानी दी मुताबिक कल पूरे पंजाब समेथ हर्याना अते चंडिगड दिवेच बदल चाही रहे किते-किते बहुत हलका मी जिसनों पूर केंदे ने पूर पई किते-किते थोड़ीयन या जादा कणिया पईया पर बहुत तेज मी दी खबर सानू कितों ने मिली थोड़े पेंड शेर इलाके दिवेच की हलात रहे ने तुसी मेसेज करके जरूर सानू दसे हो मौसम बिपाग ने अगले पंच दिना तक मौसम खुश करेंड दी ही पविखवानी कीती है चाहे पंजाब हर्याणा चाहे चंडिगड होवे किते भी मी पैंडी स्तारा मार्च तक कोई संभावना नहीं है आज भी मौसम साफी रहेगा हाला के कल जो भी मड़ा मोटा मी प्या है उसतो बाद मौसम जरूर थोड़ा जा बदल गया है ठंडक महसूस कीती है लोका ने पंजाब हरे अना समेत चंडिगड दे तापमान दे वेच कल कमी दर्ज कीती गई है सबतो बद कमी फिरोसपुर दे वेच 5.4 डिगरी दी हाला के किनमिन तो बाद सारे इलाकें दे वेच तुप वी चड़ी किसाना नो जरूर राहत मिली है क्योंकि जे मी पैंदा है ता कणक दी बिलकुल पक्कन किनारे खड़ी फसल है जड़ी ओ खराब हो सकती है मी आवे हा नेरी आवे तुफान आवे ओसने फसला दा नुकसान जही मौसम दिवेच करना ही करना है सो सारे आसा अरदासा ही कर रही ने के होन मी ना कमी ना ही पवी